RMS value of RMS value of alternating current, अब यह क्या हो तभी है तो बचा दूम यह इसको accurate value, household supply यह बहुत सारे नाम से जाना आता है, ठीक है, तो RMS value कैसे निकालता है, तो यह आपको याद होगा, मैंने बचाया था, यह आपने का किया, direct current पास कर आया, के टाइम की है, एक circuit से जिसका resistance का ताहार था, फिर उसी circuit से हमने क्या किया, उतने ही time के लिए, alternating current पास कराया, circuit से जिसकेस में जो heat निकली, वो निकली hdc, और इस केस की जो heat निकली hac, अगर if hac बराबर में hdc, तो आपको पता है, यहाँ पर second heat निकल रही है, यहाँ पर पहले case में, इस case में जो per second heat निकलेगी, वो fix रहेगी, हमें साथ, लेकिन इस case में जो heat निकल रही है, वो variable निकलेगी, तो उस case में आप जो rms value निकालोगे, ठीक है, वो इसके बराबर आएगा, इसके current के बराबर आएगा, तो हम कह सकते हैं, कि अगर ac और dc के द्वारा same amount of heat, same circuit से same time के लिए निकाला आता है, तो जो d dc current होता होगा, एक्च्वल में कहोता है, rms value of alternating current आता है, तो हमें कहा निकाला है, आप dc current की value, वही होगा, rms value of current, तो भी चलो सबसे पहले, ac कि तरो heat निकालता है, तो ac में heat variable वे से निकलती है, तो इसलिए किसी particular instant की heat निकाल रहा हो, तो at any instant, any instant, cb instant पर heat किती निकलेगी, dh, वो किसके बार होगा, i square r dt, dh, एकको सुनाई की वेलिकाती है, i naught sine omega t square r into dt, integrating both side तो क्या जाएगा, h, और आप तो पता है, यहाँ पर i naught square बाहर आएगा, यह वाला r बाहर आएगा, और sine square omega t dt हो जाएगा, तो इकका तो लिए, हमने 2 से multiply किया, 2 से divide कर गिया, तीक है, i naught square r upon me 2, और इसको लिए, 1 minus cos 2 omega t, और यह क्या होगा, इसके बाद ही आएगा, h equals to me, i naught square r upon me 2, और इसको दिखेंगे, तो इसको दिखेंगे, gt की मेडिप्लाइगा, 0 से लेकर t की लिमिट, ठीक है, और इसको लिमिट यहां पर लेना, और इसको यहां पर multiply करना, जिका हो, minus cos 2 omega t, cos 2 omega t dt, तो 0 से लेकर t की लिमिट, ठीक है, और आपको पता है, इस इंट्रम में लेकर फोस की वैली क्या होती है, 0 होती है, तो heat की वैली क्या रही है, i not square r upon me to, और यहां से t बचा, t की लिमिट का होगे, 0 से लेकर t, इसको इसको शॉल करो के टाएगा, आपका, i not square r upon me to, और यह क्यों है अपका, by dc, dc करेंड के तुम चो फॉर्मॉला होता, वह हीट पर गया था, i dc इकोल सुने, i square r, t, यह heat का फॉर्मॉला है, dc की के इसको, current किता है भी यह, हमने लिखा, i dc square, अब दिखिए दोनों को मैंने क्या कर दिया, इस वाले heat को और इस वाले heat को आपस में क्या क्या है, तो यह क्यों है रहा है, आपका, i ac की विलिखा, i not square r upon me, intimately upon me to, और h dc की विलिखा, i dc square r intimately, और यह क्या वाक्या, i dc की विलिखा, i not under root me to, और आपको पता है, direct current value क्यों होती है, वही क्यों होती है, i rms के बरावर होती है, root minus square value of alternating current, ठीक है, फिर उसके बाद, rms value of alternating rms value of alternating pm, अब यह क्या होता नहीं है, तो यह इसके लिए चाहिए आप लंबी सी derivation करो, जाहिए आप shortcut use कर सकते हो, आपको पता रखा रखा भिया, जो e rms होगा, वो होगा i rms, i rms, intimate resistance of circuit, e rms क्या होता है, current intimately resistance होता है, तो i rms क्या रखा है, i not upon me into r, i not upon, into me a क्या जाएगा, e not जाएगा, a होता है, e rms, एक तरीका तो यह होता है, दूसर तरीका क्या है भी है, तो उसको अब पुरा extend करके करो, ठीक है, वो मैंने कल कराया था, कल के notes में देख लेएगा, आगे बढ़ते भी है, बात करते भी है, आज जो topic है, ठीक है, पुड़ा culture अलगा है, ठीक है, जिसके करते है, circuit element, ठीक है, circuit में तीन तरीके के element होते है, basic element होता है, एक तो होता है, इसमें capacitor, एक होता है उसमें inductor, और तीसरा होता हो, यह उसमें register, यह भी है, तो बात करने हैं भी है, आप इक कर नाह में circuit element, तरी बना होता है पाला होता है पाला होता है पाला होता भीया क्वाज़ा कापासितर प्टैसितर आपको पता भी तरीके का होता है आपको सरक्यूट में जो लगा का वो इस टरफ का स्पैरिकल गपेस्टर होता है या बहुत सारे स्टेछ अब आपको पता है थ्याँ का मिया था है कुछ फ्लक्स के चेंज को तो आपको छूट इसी कोई मिलेगी सिंटीवी कॉपर की इस तरीके से होता है इन रिखता है और तीसरा और सबसे ज़्यादा यूज़ने वाला जो आपका रेजिस्टर क्या है और इस तरीके जो होता है और अजो सर्कीट में बनता है आपको छोटे से आसे इस तरीके जो होता है अधर बोर्ट पर और बहुत सारे कलर होता है यह कलर हो सकता है इस तरीके के कलर होती है उस पर कलर कोडिंग होती है कि इतना चोटा होता इस यहाद निखने सकते हैं तो इस पर इ Olivier क्रेंग काया था है जिए सब्सक्राइब करेंगे बहुत इंपुरेंट टॉपिक है तो आप देगे टॉपिक का नाम क्या है विए देग लिए तो आप दिए कल दा इस सब्सक्राइब क्या हिस्मैं कीवल तो पास इंडक्टर भी होगा और प्योर्ली रिजिस्टिव सर्किट नहीं होता तो अभी हम पढ़ रहे हैं कि वहल प्योर्ली रिजिस्टिव सर्किट तो देखें सबसे पहले करना आपको सर्किट तो यह आपका और यह आपकी आपकी अप्लाइटिंग करेंड की सब्सक्राइब दूसरा अब यह इसमें यह ऐसी जैसे मैं बता रहा है मैं आसी करना है आपको दूसरे आपका आपका यह एक कोलेशन फॉरकरंट तो करेंड के लिए क्या करेंगे क्या चाल्कूलेशन फॉरकरंट तब करेंड के लिए क्या करेंगे यह क्या करेंड के लिए हम क्या करेंगे क्या करेंगे तो करेंड क्या होता है कि एमफ अपान में अपोजिशन क्या कहते है यह एमफ उपान में अपोजिशन इसे अपोजिशन इसे अपोजिशन होता है इसे क्या लिए आई को इसे क्या लिए आइक हो जाए तो उस वक्ति यह नौट के बराबर रहेगा इसे कहते हैं अगर यहां पर देखेंगे इस साइन ओमेगा की यहां पर एक हो जाए तो भ्यान क्या होगा आई किसके बराबर होगा आई नौट के और इसे कहते हैं यह मैक्सिमुम करेंड क्या कहते हैं अगर आई नौट के बराबर होगा इसे कहते हैं यह मैक्समुम करेंड मैक्सम करेंड को ए नौट से रिप्रेजन करते हैं पिर आता यह चथा चाल्कुलेशन फोर क्या ओजिशन को आपोजीशन प्याट से थाॉट करने वा совुष्योशन कैंट बादा उथ उत्पन करने वाल गांड तब गया है पोजीशन क्या कैते हैं उसे करेंट के लिए पोई भी बाद अवश्पन करना चाहिए वो इंडिक्टर हो चाहिए वो कपेस्टर हो चाहिए वो रिजिस्टर हो वो क्या कहलाएगा अपोजीशन निकालने का जो फॉर्मला है वह अभी आपका maximum EMF upon me maximum parent maximum EMF upon me maximum EMF क्या विया दिखिए E0 और maximum parent क्या विया I0 E0 I0 की वेली क्या रखी विया E0 upon में R तो E0 से E0 cancel हो गया R resistance क्या होता विया AC circuit का opposition होता है इस circuit में जो opposition होता हो क्या होता है resistance ठीक है अगला पाच्व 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 आपका भीया स्वेस डिफरेंस क्या है फेस डिफरेंस इन बिट्वीन current and EMF अभी तो इसे चलने देगे हैं ठीक है अब पोजिशन देखिए फेस फेस मतलब होता है एंगल हम देख रहें यह current का एंगल किता है ओमेगा टी क्या है और EMF का एंगल किता है कहने का मतलब है कि जब आपका टाइम जीरो पर होगी यहां पर यह small t 0 if small t equals 0 समझेकर एंगल क्या और आपका जीरो जा रहा है और EMF भी क्या हो जा रहा है और EMF भी क्या हो जा रहा है अगर मैं स्मॉल टी को क्या करूं भी यह टी वाय में 4 कर दो तो आप देखोगे उसी टाइम पर आपका करेंट क्या होगा आई नौट के बराबर जाएगा आई नौट के वे लिए आपको पता ही है कि नौट अपॉन में और और EMF भी क्या देगा इनौट के बराबर हम देखने भी यह जब करेंट जीरो है तो EMF भी जीरो है यहां पर City let tap the same thing क्या है दोनों के पास बींट के है दोनों सेम जीरों सेण कर रहे है दोनों एक साथ बढ़ रहे हैं दोनों एक साथ घर सेंफ जाता इस जिए तो उनका जो फीर्ड टु का वावड़ी चेण आ आता है तो एक सोता है क्या दोनों के अंदर अलग-अलग तरीके से बारियेशन हो यह उढ़ना नोगनिया था । अब जब दोचीज़े ahorita कीवेutood जीरो किएगा उसका भिप्रक्र इस का भिपस्ट दिफस्ट में और दोन एक साथ चलते एक साथ मैक्सिमल में साथ मिनमूम एक साथ नगडी सब cajan इन के बीच्व पर दिफेंस के वह लिए अगला भी आपका अगला अपता वेव टाइग्राम क्या है वेव अडाइग्राम चैनल यह वेव डाइग्राम क्या होता तो यह दिखे अपने तो पता है करेंड क्या था आई एन और एन और स महारा ऑन चायन व subscribers psychiatक क्या होता है में अने टांप यह घुक आपो सायन लुए सिन के शुक्राइग्राम क्या होता है क्योंक्त विए बनाता हुए हुआ है उप तो यह आप दिखे रहें जो करण के लिए बंदा है वो भी क्या बने है साइन डाइगराम मनेगा और जो एमस्के लिए बन रहा है वो भी क्या बनेगा भी यह जब करेंट जीरो था तो यहां पर बताता हूँ इनए और यह था भोर्य वेरिशन एक सेम अगला यह फेस्ट डाइलाओं जैकर यह फेज़ेग्रावन इसे कहता है तो ओ लॉक बीडाइट उन्न वेटियराइशन एक सेम होती है अगला अब और पेजर डाइग्राम फेजर डाइग्राम या फेजर डाइग्राम अब यह कैसे बनता है यह कुछ इस तरीके को बनता ग्राफ पर अपने दिखा लिए कि अगर आपका कि एमफ कहा पर है ओमेगा टी एंगल पर है इस पर है ओमेगा तो करेंट कहा पर होगा करेंट भी ओमेगा टी पर होगा तो कि दोनों का फेजर डाइग्राम भी क्या होगा दोनों एक की लाइन पर आएंगे दोनों क्या होंगे एक की लाइन पर आएंगे तो यह करेंट भी आ सब्सक्राइब अब जो आएगा अच्छा आएगा अभी तो कम बनाया है और करेंट की वेली वह छोटा बनाया बाकी फेस दोनों को क्या होगा सेम रहेगा दोनों के अंदर और चीन्ज ओने का पैटर्न क्या एक जैसा है अब आते भी यह एचे सरकेट अज़ेगा अचे सरकेट पासिटर अब गएचे सरकेट इसमें क्वं गविया अपशिटर ठीक है कि पहले सबसे पहले क्या बनाएंगे तो अब डाइगराण यह आपका पासिटर यह आपका और इंदिंग देखिए आपको पूछे निपने तैगर यह गया आपका यह आपका सब्सक्राइगराण गूसरा क्या करना भी अपने को कि या निकालना है दूसरा निकालना है आपको अप सब जानते हैं क्या हूआ है default को दूसरा निकालना है अब को एक साईन होंगा ती बराबर में बन हो जाएं तो कि यहां पर क्यालकुलेशन थोड़ी चलेगी मतलब है वी चलेगी कि तिसरा कि एक क्यालकुलेशन ओर करेंगे लिए क्यालकुलेशन करने आ रहे है कैसे किया गिए तो करेंट के-लिए क्यालकुलेशन करने ही सब्सके सब्सके एक करेंट में कया अचलिए बताव कहाँ सेंटर और करेंट के दिए आ बताओ एक आसर रिशन बताओ जहां पर देखे आप गदेव अभी मैने कल भी बताया था कि आई को समिटा था डी की आपन में डीटी होता है कि टुदा आई को सुमें डी कियो पर में डी ओता है जो पर लाइब जो यहां सब्सक्राइब दो कि वेले क्या होती है क्यों होता है वह जो होता है सी वी ओना लेकिन आपर वी को नहीं भी नियूज करने हैं और आपको बनावर आपको पता ना आई क्यों अब्सक्राइब करना आपको इसी रहा एक वेली कोगी ए नोल साइन ओमेगा टीकत नुए उसके बाद आई को सुझाल सी कॉंस्टेंट अंदर का वादी अपॉन दूटी और साइन ओमेगा टी तो इसका तो नहीं है उसके बाद आई को सुमेगा टीको दुबारा से डिफिनेशिट करते हैं अगर केवल टी अगर को सुमेगा नहीं होता के वली टी होता तो आपका कॉस्स पी विजल्ट आता क्या होता लेकिन आगे है तो इसले आगे भी होगा डिफरेंशिट अब यहां पर देखिए आई को सी इनौट वाद पॉस्ट ओमेगा टी और देखिए यहां पर ओमेगा बाहर आगा तो अगर क्या है तो आगे विजल्ट एक लागे तो इसले टी नौट ओमेगा ति आपका करेंट आगे को दिक्त तो नहीं है मैंने कह दिया कि कौस्ट ओमेगा टी कि द्हानी एक हो जाए क्या हो जाए तो करेंट क्या जाएगा दिया maximum हो जाएगा current के होगा, maximum हो जाएगा और उस maximum current की वेली की हो गहाँ है, C e0 omega धियान रगना भी है यह बहुत इम्होंट है, याँनि capacitive circuit में maximum current की वेली की होती है, C e0 omega होती है, क्या होती है? सीना रुमेइख और ये में फ्ट्रीए इडॉट के बराओ फीर मैंने क्या करहा था क्या था कि ए माँचिंट गरें कि ए कि ए कौन से इस हुआ पोजीशन इन इन पॉजी इन पॉजीशन इन क्रेंट के लिए पॉजिशन आड़ें maximum emf upon me maximum current तो भी आपका maximum यह क्या रखा है c e not omega अच्छा e not और maximum current क्या रखा है c e not omega यह और यह क्या वाइब में c omega आ गया इसको हम दूसरे नाम से जानते हैं इसको लिखते sommes here in ap reactants क्यों जो यह पेस्टर एसी करेंट की लिए आपकोजिशनल क्लियेट करता है तो जो आपोजिशन उती है उसको एक लग नाप से नहीं रहाता है उसको करते हैं इसको करते हैं किससे करते है XC से, किसे? XC से, हम दिखे को भी है SI unit रही है, अब इसके बारे पर थोड़ा पढ़ना अपने को हम ने देखा V no XC के बारे क्या है 1 by में CU में क्या है, क्या ही है ये भी current के लिए opposition जो भी current के लिए opposition होगा उसकी SI unit होगी, क्या होगी अब दिखे भी है, इसका behavior AC और DC दोनों के साथ अलग-अलग होता है, देखे, behavior of XC with DC direct current के साथ क्या behavior होगा एक capacitor का direct current के साथ क्या behavior होगा, अच्छा आपने देखा है क्या है कि भी हाँ second chapter में, हमने जब capacitor पढ़ा था, तो capacitor के अक्रॉस में बैटरी लगाई थी, क्या लगाई थी? बैटरी लगाई है, और बैटरी का लगा दे के साथ ही, बैटरी का सारा चार्ज, capacitor ने क्या किया था? ठीक है, बैटरी का सारा चार्ज क्या किया था? क्यपेस्टर ने स्टोर कर लिया था, आप जब बैटरी का सारा चार्ज, capacitor स्टोर कर लेगा, तो क्रेंट की वेली क्यों होगी? जीरो, क्रेंट आये गई नहीं तो DC सर्किट में अगर आप क्यपेस्टर लगा देते हो, तो वहां पर कोई भी current आने वाला नहीं है, क्योंकि सारा का सारा चार्ज, पहुँच्टर कर ले रहा है, क्योंकि सार्ज, तो सर्किट में फ्लो नहीं करेगा, फ्लो नहीं करेगा, तो current की वेली का नहीं है? यह तो वही बताना मुझे आपर अभी आपको पता है DC का ओमेगा क्या था ओमेगा डी सी का डी सी कभी भी ऑस्सिलेट नहीं करता जो शी जो थिशिलेट करते उसकी एंगुलर फ्रिक्रेंसी क्या होती है जी तो एकसी क्या होगा वन बाइमें C जिरो ऩो इनफाइनाइट होँ के लिए पोजिशन क्रिएट करता है जब जिसके लिए इप फैनाइट अपॉजिशन क्रिएट करो गा veo के लिए तो भी और दीसी के लिए करेंगा जब फ्लो नीए करपाएगा अच्छार्ट करेंगा तो करने भीव करने इन यह प्लो चार्ट को अगर आपने DC voltage apply कर रखा तो opposition क्या होगी current क्या होता है EMF upon में opposition opposition DC क्या होती है infinite current क्या होगी तो इसलिए भी है जब आप capacitor लगा देते हो battery के साथ तो किसी प्रकार का आपको current लगने वाला नहीं है reason क्या है क्या है तो कि उसका opposition इसके लिए क्या है चार्ज के लिए DC चार्ज के लिए infinity सब्सक्राइब तो इट ब्लॉग दी DC चार्ज DC चार्ज में क्या करें ब्लॉग कर देगा ब्लॉग कर देगा और current due to DC क्या आता है जीरो आता है अगर आप DC बैटरी के DC DC करेंट के साथ capacitor जोड़ दो गए तो इसी प्रकार का current आपको circuit में मिलने वाला नहीं है तो आप देखें बीएवियर भी देश्य और बीएवियर भी देश्य के साथ बीएवियर क्या होगा तो भी आपको बता दो आपको UK होगाओ यहेवियर के साथ देन कानी जाधा होगा धी टमवेगा क्या एकstar मेगा के साथ था डिएक जो उसका जअगा ज़ाए जब्स्रेंंगा होगा ए तो उसका ओमेगा जर्टा होगा तो यह ज़ादा होगा तो यह स्का Warriors एक्सि small हो जाएगा क्या जाएगा opposition for AC opposition for alternating current क्या होगी भी भी आ small यानि अगर आप capacitive circuit देखोगे तो capacitive circuit में अगर आप AC current apply कर रहे हो तो वो capacitive circuit AC के लिए किसी प्रकार किया position create करने वाला कम करेगा बहुत कम करेगा इसका मतलब अगर आप capacitor को अगर आप capacitor को अगर आप AC circuit में लगाते हो और छूत यो तो आपको भरपूर current लगेगा तो कि उसका position उसके लिए ही नी वो किसको करता के वाल DC को AC को का करेगा अब यह तू आराम से फ्लोकर आप कम करेगा करेगा हां gap है QURN या है। इसकेश में अगर आप छुवे नगने वाला है ठीह है अब दखिये अगला गया क्या विए एक पेस्ट दैग्रम क्या विया वेव डाइग्रम पहला वेव दाइग्रम इंड है वेव कि अज़िए को अज़िए इस दो नहीं कि अधिक तो पंक्य लगा रहा है ना कैपस्टर उसको चुछ को यह को भी निकाल करें दबाखे करें नहीं अब अब डीसि में आप चप्तर नंबर टू पर रहे थे वो एलेक्ट्र टेडिक था या ट्रेंट इलेक्ति से था बसलेपर करेंड नहीं है न वहाँ पर क्या रहे थे बैट्टरी के साथ क्या लगा से लिगा सब्सक्राइब कपस्टेट ऋल कर लेखा तुछ दो करेंड को आप नजượए तब तो एडंच में अपने कैसे बाटरी जोडा था तो आप पर इलेक्टिस इपने इलेक्टिस जोड़ा मतलब आपर करेंड है तब आप इलेक्टिस जो रहुँ ना कि वहाँ पर चार्ज है करेंट नहीं है सबस्क्राइब एक मुट कि लगाई टेगराब टेगराब तो आपने देखा एमस का था यह नौट साइन वेगादी लगाथा एंड करेंड क्या था सी नौट ओमेगा और कॉस्ट ओमेगादी यांदी दिविया हम देख रहे हैं इसके साथ क्या लगाए एमस के साथ और उसी सर्कृट में करेंट के साथ क्या लग रहा है कॉस्ट तो भी अगर वेव डाइगराम आप बनाने जाओगे तो यह देखिए आपर करेंड का वेव डाइगराम जिसको फूलो करेगा कॉस को कॉस्ट यहां से स्टार्ट ओगा और एमस का वेव डाइगराम जिसको सपूर्ट करेगा का कररैंड है और हुआ का करन में नुक्त करेंट की तरह किसका घ्राफ है उसके बाद है फेजर डाइग्रम क्या है कि पेजर डाइग्रम आपको बता दूंग यह जो करेंट होता है कि जुक्क होता है वह साइन से नबय डिगरी आंगर सब्सक्राइब किसी है सब्सक्राइब करेंट को कि नव पर यहां पर है अगर्ड इंप मेंची है अगर यह उमेगा टी एंगल पर है तो यह किता होगा नभवे डिगरी पीछे नाई दिए अगर यह तो करेंट होगा यहा पर है अगर करेंट यहां पर होगा तो यहां पर होगा अगर करेंट और अगर आपका करेंट यहां पर है तो यहां पर रहेगा और हमेशा करेंट क्या होगा आगे रहेगा तो यह आपका आपका इंडुक्टिव सर्कुट हो लिए अगली लास में कराऊंगे करें दोनों मुलाने हैं बेस पर क्या साइन को अपको देखके मनाना दोनों पर यहां है अब भाई मैं कह रहा हूं गर कॉस्ट नोगा आप चाही जीरो पर चाहीं पर इसे क्या मतलब है कि अब को प्राइव अगा विए यह जैसी वन होगा तो यह क्या रहा है अब कास्वन हो गया और गाए वाल्यक अग्जिवन हो गया तो फॉस्ट अगई कि मैक्समें डिको टीया वन्यों तो तो वह भी क्या हो गांग्समुजाएगा बता है इस पर आई टो यह ट्राइग हमें बता है अवाईगर आईग दिएसर च ser भर रहा को कि मैं है रहा हा बाएंगर आएग कि मैं हो यह जाएगग माता हुँजाएई गुभ है कि में अझाटिवर्ग घ।ब है बता है अब के आईदालने से बताहइग है यह ज हीतुआ है दिए है आईखक है कि मैं आईदी